हालो गाईज वेलकम टू अची वाईएस मैं इस वीडियो में हम एपेसोड 20 स्टार्ट करने जा रहे हैं एंचेंट इस्टो इंडिया गा एंजनीजम हमने पढ़ लिया था और बुद्धिस्म के भी कुछ अंश हमने पढ़ लिया थे चलिए हम आगे बढ़ते हैं शुरू कर कर सकते हैं चार बुद्धिस काउंसल मैंने बताए थे इसमें से मैंने आपको कनिश्क का जो फोर्थ काउंसल था बताया जिसमें मैंने कहा था किसी टाइम महायाना और हिनायाना डिवाइड बढ़ गए थे बुद्धिस्म दो बागों बढ़ गया था महायाना और हिनायान ओल्ड स्कूल था महायाना न्यू स्कूल है हीना याना अबेंडेंड भी कल भी कियता है यानि यह पुरा नहों चुका ओरिजनल टीचिंग थीस में बुद्धा की और बिल्कुल जो सत्य जो बुद्धा ने कहा था उनकी खुद की बाते उसमें थी बुद्धा ना आइडल वर्षिप में विश्वास रखते थे मूर्थी पूझा में किसी मूर्थी को या इसे सिंबल थे वहाँ पे सिंबल्स की वो वर्षिप करते थे लेकिन मूर्थी नहीं थी आइडल नहीं थी और कोशिशे करते थे कि आदमी खुद पहले जो है सालवेशन को अचीव कर ले पहले खुद मौक्ष पाले पहले खुद सफ़ा लो जाए अपने कामों में फिर दूसरे की तरफ आगे बढ़े थेरा वड़ा इसका एक सेक्ट है हिनायाना का हिनाया जो स्कूल अब बुद्ध लुडिमें उसका एक सेक्ट है तरफला हिनाया जो बुद्धिज्म है उसको साधन दन बुद्धिस रिजिन भी कहते क्योंकि शौथि स्कूल। बुद्धिस चलाता है ठीक है ऺ damned वैसे ही और इसको नोर्थन नोर्थन न इंडियन नोर्थन बुद्धिस रिलीजिनुम्हा महायना नया है और वैसे दो मेन स्कूल है बुद्धिम के हिनायाना महायना दूसरा वो महायना महायना का मतलब मैंने बता ग्रेटर वीकल इसमें विश्वास करते है या इडिल वर्षिप बुद्ध नहीं रखिए जब बुद्ध नहीं रहे तो बच्चों को लगा डिसिपल् मूर्तियों की पूजा करनी शुरू करते और अब जो इनलाइट्मेंट प्राप्त करना चाहते थे जो उस मार्ग पे उस रास्ते में चल रहे थे जिस पे बुद्धा चल रहे थे निर्वाना प्राप्त करने से पहले इनलाइट्मेंट प्राप्त करने से पहले उस मार्ग पे तो बोदी सत्वा कौन से स्कूल का पार्ट है महायाना नौर्दन इंडिया में औरिजनेट हुआ खासकर कश्मीर में जैसा कि मैंने कहा आपको कि महायाना कनिश्क के द्वारा निकल के प्रफगेट कनिश्क ने महायाना स्कूल को ही किया था वहां से सेंटरल एश्या इस्ट एशिया और साउथ इस्टेशा में फैल लगया चाइना में तो बुद्धिस स्कूल से ही कोर्या तीबेत और जापान में तो महायाना ट्रेडिशन ओरड़ी है महायना वहां तो आपको बुद्ध बुद्धा की स्टेचूस मिल जाएंगे बड़े-बड़े तो महायना बुद तो थेरावाड़ा भी एंशेंट ब्रांच है बहुत है मतलब नोर्मली जो स्कूल से हैं उनसे काफी जादा पुराना है बुद्धिस में का ओरिजनल टीचिंग्स के असोशेटेड़ है क्योंकि मैंने का हीनायना के सेक्टर हीनायना तो बुद्धा की तो ओरिजनल टीचि का थाइलेंड में फैलता चला गया वज्जरयाना तो तंत्रिक स्कूल भी कहते हैं इसको तंत्रबंत्र की बातें यहां से शुरू होनी शुरू हो गई थी और वीकल ओफ थंडरबोल्ट भी इसको कहते है रिचूल काफी ज्यादा आ गए थे ठीक है मतलब रिचूल बढ़ किया और इसका अगर सबसे प्रमुख अंश्रम आपको बोताओं की फीचर क्या था तो मेडिटेशन जैन आपने सुना होगा ना कई बार वीडियो में यूटूब में देखा होगे जैन लाइफ जैन मेडिटेशन तो मेडिटेशन पर थोड़ा यह ज्यादा फोकस करके चल आइंसा का पार्ट पढ़ाया नओन वॉयलेंस कहां से आया सबसे पहले बुद्धा नहीं तो बताया था तबी तो इनको जो ट्रेडर्स ते जो वेशास ते जो मर्चेंट्स ते जो बैंकर्स थे जो धंदा करने वाले बिजनिस मैंस को क्यों प्रमोट किया ताकि जब वार नहीं होगा तो ट्रेड भड़ता और फायदा उनको ही होगा इसलिए तो यह थोड़ा सा फेमस था ट्रेडर्स में तभी तो आप देखो के जैन जो जैन जो लोग मोस्ली ट्रेडर्स ही होते हैं तो खेरा भी तो हम बुद्धिस में पड़ रहें कार्ट अर्टिटेक्चर तो कफी अच्छा किया जासे शांट अस्तूप अस्तूप आतला है बहुत तोपाए गया स्तूब करते थे और going कहा से चाइन से पुनियाबर से लोग आते थे परणना डिसकेशन करते थे और ऐसा नहीं है कि इसमें जो है नॉर्मल लिट्रेचर पढ़ाती है थे लॉव, फिलोसफी, फिजिक्स, एस्ट्रोनोमी, साइंस, मैटमोटेक्स, एस्टालोजी, बहुत कुछ में पढ़ाया जाता था नालंदा में तो नालंदा मावीरा कुमार गुपत के टाइम डॉलाव होई थी जब हम पढ़ेंगे गुपता इच की तरफ हम जाएंगे पाली और लोकल लेंग्वेस तो बढ़ी ही बुद्धिस्म से लोकल लेंग्वेस तो बढ़ी है इंडिन कल्चर आगे बढ़ाया है एश्य की तरफ भी आज के टाइम पर बुद्धिस्म के रिलेवेंस आपको दिखेगी इंडिया चाइना रिलेशन इंडिया जैपनीज रिलेशन इंडिया नेपालीज कोरियन रिलेशन्स जैपनीज इन सम्में क्या है बुद्धिस्म का काफ़े ज़्यदा प्रभाव और हमारी सॉफ्ट जैसे और बुद्धिस मैंसा है कि नोन वोईलेंस का पार्ट पड़ाता है तो बुद्धिस में प्रमोट होता है तो अपने आप इसके आइडियल्स इंडिया जो इस टाइम पर सही है इंडिया इसको रिसोर्स को यूज करना चाहता है कि हम इसको अच्छे से इंट्रनेशन गुडविल मान के कल्चर रिलेशन प्रमोट करें और सोफ्ट पावर बढ़ाएं आज के टाइम पर ज़रूरी है बहुत सिमिलेटीज क्यां क्या है बुद्दिजम और जैनिजम है फिर आपको डिफ्रेंट्यस की बात करूँगा देगर सबसे पहली बात तो इन्होंने वेदास को रिजएट कर दिया ब्रहमनिसम को रिजएट कर दिया अब ब्रहमनिजम का मतलब यह नहीं है कि ब्रहमनों को यहीं देखने की सत्य क्या है एक जैसे थे और एक की चीज पाई इनों ने बुद्दा को इंलाइटमेंट मिला निर्वाना महावीर को मिला वर्दमान महावीर को केवल वो भी एक तरह का इंलाइटमेंट यह दोनों ने नो नोगन्यों की बात की दोनों ने दूसरे को पर विश्वास करते थे कि आत्मा नहीं मरती शरीर चेंज उता रहता आत्मा एक चरी से दूसरी चरी में जाती रहती रिकारनेशन उसको बोलते हैं तो कुछ जैनीजमे के लिए हैं लेकिन वोग्हें गूँवोण पर नहीं पहुंच आख यह हैंनें जैनिसमे के लिए गोडैलभान हैं restoration लेकिन अचे नीचे हैं भुद्दा तो गड़र पर बात रांड़ करऊंगा बात पर आप बुद्धा ना गौड को मानते थे ना सोल को मानते थे गौड पे तो discussion नहीं होता था रियल प्रोड्लमस पे फोकस करते थे तब ही तो बुद्धा ने कास्ट को तकार का लेकर काफी ज़्यादा जो है आगेंश्ट में थे इतने जैनिस में नहीं थे तना जैन में इंपोटेंस देते हैं ठीक है सोल को इंपोटेंस देते हैं वो और सोल हर इंसान में हरो जो अब्जेक्ट में होती है सा मानते हैं तो क्रिशन अगर आज आए कि गोड में बिलीव करते तो दोनों में से कोई भी गोड को as a creator of the universe बिलीव नहीं करता था सुप्रीम बिंग नहीं करता था समझ रहे हैं न तो गोड को जीना से नीचे ही मानते थे जैनिज़ जिबुदिव जैनिज़ की बात करूँ तो कर्मा पर विश्वास करते थे लॉफ कर्मा अवतारों पे की सोल छोड़के जाती रिबर्थ होता है आज जनम मंगला जनम प्रिवेस बोडी नेक्स्ट बोडी प्रेजेंट बोडी रिकार नेशन इन सब पे दोनों विश्वास करते डिफरेंस क्या है जैनिजम थोड़ा पूराना क्योंकि जैनिजम के जो अब देखोगे 24 तीर थंग करते और कहा जाता है कि बहुत पूराना है व कास्ट से थोड़ा ऐसे मतला स्ट्रॉंग विउस ते अगेंस्ट में क्योंकि मैंने का ना कि बुद्धा जो है वो वर्डिली प्रोब्लम से फोकस करके चलते थे और वर्डिली अगर आप देखो कि स्टैंप पे तो कास्ट रिडिटी के अलावा आपको कोई बड़ी सब को छोड़ना पड़ेगा आपको कपड़े यहां ठोड़ने पड़ेंगे लेकिन बुद्धिज में से नहीं था बुद्धिज में रखा की मिडल पाथ अपना हो मैंने का था मिडल पाथ एक्स्ट्रीम लेवल पर मत जाओ तथागत मार्ग अपना हो अपने यह जो डिसी बददगी में बदला आ सकते हैं बुद्धिज में जो हो संगा पर करते थे ज्यादा मोंग की जो कांचिल्स वगएर होती हैं जैनिस्म साल्वेशन में विश्वास करते थे डेथ के बाद ही और बुद्धिज्म के अकोर्डिंग साल्वेशन आपको पहले ही मिल जाए यानि साल्वेशन मतलब मौक्ष इनलाइटमेट निर्वाना के वल्या और कोई भी ना हम अगर आपको होते होंगे तो आप समझ सकते मैं क्या क लाइफ जैनिज्म इंडिया से बाहर फैला नहीं है कभी देखा कि जैनिज्म को हमने किसी और कंट्री में कुछ जो है इंफ्लॉएंस नहीं बुद्धिज्म को अशोका अपने जो थे वो शेलंका की तरफ उन्होंने अपने बच्चों को भीज दिया बेटा-बेटी को ना शुरू में शुरू में सिम्लेटी थी बाद में डिफ्रेंस आ गए जैनिज्म जो है महावीरा और उनके जो तीर्थंग करते उनको मूर्ती में पूझा कर ला कि आइडल वर्शिप वैसे तो बुद्धिज्म में भी आ गई थी बाद में लेकिन यह ध्यान रखेगा कि जै में पहले आ गई थी ठीक है उठे वो एक प्रिंसिपल पे थे लेकिन चेंजेस दोनों में आया है आज के लिए तरहीं कल आगे बढ़ेंगे हम थिंक्स वर्चिंग जैहिंद गोड़ ब्लेस यू अल